ताजा तर्न खबरों के लिए हमारे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें अगर आप फेस्बुक पर देखते हैं तो हमारे पेज को लाइक करें नवसकार महुफ फिरोज हास्मी देश की आर्थिक राजधानी मुंबई पानी पानी हो गया है और आपफ़त की बारिस ने लोगों का जीना मुश्किल कर दिया है पिछले 24 घंटे में हुई भारी बारिस के चलते मुंबई की रफ्तार थमसी गई है और 24 घंटे में 170 मिली मीटर बारिस ठाने में हुई है और मुंबरा दीवा डोंबो अली में 230 मिली मीटर बारिस हुई है कल्यान बदलापुर में 335 मिली मीटर बारिस हुई है कल जिस तरह से बारिस का कहर जारी था और ठीक उसी तरह मुंबई अलट पर था और 26 जुलाई की यादे भी ताजा हो गया था लोग सदमे में थे कई जगह पर घर पानी में डूब गये थे दीवा में कई ऐसे इलाके हैं जो डूब गये थे लेकिन मुम्रा और दीवा में तैनाथ थे ठाने महानगर पालिका के आधिकारी दीवा में डेपोटी कमिशनर मनी मनीश जोसी अपनी टीमों को लेकर बचाव कार कर रहे थे दूसरी तरफ मुम्रा में मनीश जोसी के आधेस अनुसार कारकारी अभियंता धननजय गोसावी मुम्रा में तैनाथ थे मुम्रा में एक तरफ खाड़ी दूसरी तरफ पहाड़ी है पहाड़ी वाले तो सेफ थे लेकिन खाडी की तरफ रहने वाले जैसे आमीना बाग, पाटिलवाडी, धूम कमपाउंट, स्री लंका, देवरी पाड़ा इन इलाकों में लोगों के घरों में पानी भर गया था लेकिन धननजगोसावी ने तीन जेसी भी एक पोकलेन 40 वरकर को लेकर मुम्रा में अलग-अल इलाकों में भर रहे पानी को दूसरी तरफ डायवर्ट किया और अलट रहे और कुछ लोगों को सिमला पार्ट टीमसी स्कूल में भी सिप्ट किया है पाटिलवाडी में 200 लोगों को खाना भी पहुचाया था तो कहीं ने कहीं धननजगोसावी ने इंसानियत का प्रतीक दि तो दीवा में काफी जल भरा हुआ था वहाँ पर तैनात मनिज जोसी ने अपने टीमों के साथ दीवा में बचावकार कर रहे थे और लोगों को बचाया सुरच्छित जगह पर भी पहुचाया और पानी कम होने के बाद लोग अपने घरों में वापिस गए हैं पूरा घर डूपने वाला है आपका समझा ना रात में हम कुछ नहीं करेंगे तो इसला भाहर पड़ा सकेजन पूरा घर डूपने वाले तुम्हारा जल्दी निकल आवा है जल्दी निकलो पान निकल के समान प्रेकर करके खड़ रहो समान लेके भाहर आए चल्चाप सब तो कहीं न कहीं ठाने महानगर पाली का यहां पर एक एहम रोल निभाया है और मुम्रा के कई ऐसे इलाके हैं जहां पर 24 घंटे जहमा जहम बारिस और दूसरी तरफ डेम जो बदलापूर का है धोखा दायक लेवल के उपर आ गया था जिसको मजबूरन खोलना पड़ा था और उल्हास नगर की नदी में आई बार के चलते ठाने मुम्रा दीवा कल्यान उल्हास नगर बदलापूर पानी पानी ह हो गया था और इन सब को देखते हुए लोगों ने बचाओ कार जारी रखा और लोग सुरच्छित रहे और इसी के साथ समाज राजनीती से जुड़ी होई खबरों को देखने के लिए देखते रहे प्रहार टाइम